दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लागते रहते हैं नए-ने बिजनिस आइडियाज और नएनी जैनकारी के वाला के लिए ततकालिक समय में विबिन स्थानों पर कई तरह के होटिल खोले जा रहे हैं बड़े-बड़े लौंच में विवास रिसेप्शिन जनम दिवस आदी को मनाया जाने लगा है पाटी मनाने वले स्थानों पर देखा जाता है कि खाना खाने के लिए सिल्वर पेपर से बनी थाली क प्रियोग किया जाता है आज इस वीडियो में मैं आपके लिए सिल्वर पेपर बनानी का व्यपार कैसे स्तापित करें से जुड़ी सारी संबंदित जानकारी लेकर आई हूँ सिल्वर पेपर बनानी के लिए कच्चा माल कच्चे माल में ब्राउन पेपर जिसकी कीमत है हजार उपे सिल्वर पेपर की कीमत जो 38 रूपे प्रति किलोग्राम एवन चिपकानी के लिए गम का प्रोग जो आपको 200 प्रति लीतर में मिल जाएगा कच्चा माल आप online website के माध्यम से भी खरीच सकते हैं website का link हमने आपको description box में दिया हुआ है silver paper machine इस व्यपार के लिए प्रयोग किये जाने वली machine फून रूप से स्वाचलित है कहां से खरीदे? online website का link हमने आपको description box में दिया हुआ है silver paper machine की कीमत आपको इस machine को लगाने के लिए लगबक सवा लाग रुपे की जरुवत पड़ेगी इस machine की सायता से 10 घंटे कारे करने करीबन 1500 kg तक silver paper बनाया चाह सकता है silver paper making व्यपार से लाग इस व्यपार में 1 kg silver plate paper पर कम से कम 2 से 3 रुपे का लाग प्राप्त होता है अतहा यती प्रती दिन 10 घंटे का कारे करके 1500 kg उत्पादन किया चाता है तो प्रती दिन लगबक 4,000 रुपे का मुनाफ़ा होना सुनश्टित हो जाता है यदी महीने के सभी अन्य खर्चे निकाल दिये जाएं तो प्रती महीने लगबक 6,000 रुपे तक का मुनाफ़ा प्राप्त कर लेना संभव है सिल्व पेपर बनानी की प्रक्रिया सबसे पहले ब्राउन पेपर रोल को इस मशीन में ऐसे लगाया जाता है कि पेपर कहीं से मुड अत्वा फट ना जाए इस मशीन के उपर से सिल्व फॉइल का रोल जुड़ा हुआ होता है इस फॉइल को भी मशीन की उसी हिस्से में लगाया जाता है जहां पर ब्राउन पेपर का रोल लगा होता है दोनों पेपर कुछ इस तरह से लगे हुए होते हैं बाहा निकलने के बाद एक दूसरे से पूरी तरह से चिपके हुए हो इसके उपरांत मशीन के इस हिस्से में जहां पर दोनों पेपर आपस में मिलते हैं वहां पानी मिश्टित गोन डाल ली जाती है ताकि ये दोनों पेपर एक दूसरे से चिपक सके मशीन के चलाने के साथ ही एक तरफ से सिल्वा पेपर और दूसरी तरफ से ब्राउन पेपर आकर चिपकने लगता है और प्लेट के लिए आवशक पेपर कर निर्मान होने लगता है इसके बाद इस बने हुए पेपर का प्रयोग आवेबिन पनावली बनाने के लिए कर सकते हैं पेपर व्यपार के लिए आवशक स्थान इस व्यपार के लिए मध्यम अकार की मशीन को लगाना होता है जिसे 100-500 स्कौाइर फीट स्थान की आवशकता पड़ी ताकि मशीन को बिना किसी अवरोत के चलाया जा सके हाला कि इसमें प्रयोग होने वाले सिल्व पेपर और ब्राउन पेपर को रखने के लिए तथा बनने के बाद प्रड़क को रखने के लिए भी जगा की आवशकता होती है अतहा आपके पास अगर धाई सो वर्क फीट का स्थान उपलब्ध है तो इस व्यपार को आरम करने के लिए वो बहतर होगा व्यपार की जगा का चुनाव वहां गाडियां के आयात निर्यात में सुविदा को देखते हुए करें इसकी पाकेजिंग में साधार और पॉलेथिन का भी इस्तमाल हो सकता है इन पाकेजिंग में आप चाहें तो आप से जुड़ने की जानकारियां देकर भी प्रचार कर सकते हैं सिल्वा पेपर मार्केटिंग कैसे करें इस वस्तू की मार्केटिंग पूरी तरह से उस बजार पर निर्भर करती है जहां से लोग शादी विवा आदी समारों के लिए किये जाने वले भोज के लिए चीजे खरीदते हैं आप इन बजारों में अपना प्रोडक्ट बेच सकते हैं इसके अतिरिकत आप चाहे तो अपना ये प्रोडक्ट होलसेल के तौर पर भी बेच सकते हैं सिल्वा पेपर बनाने के लिए लाइसेंस, लाइसेंस की आवशक्ता तो इस वेपार में पढ़ती है, ताकि आपके प्रोड़क्ट के लिए लोगों की विश्वासनियता बनी रहे, आप चाहे तो अपने वेपार स्थान का पंजी करन भारत सरकार के MSME के जरिये भी आधार का निकले हमेशा ही तैयार है, हमारे वीडियो को लाइक करें, शेर करें